जेंटलमैन। और कुश, आपने तो सरप्राइज किया। इनफैक्ट I think शायद मैंने कभी आपको आफ्टरनून सेशन में नहीं ही देखा है and you are with us and good you are with us, क्योंकि बाजार का इस मोमेंटम में uh, आदित्य के तो दमदार स्टॉक्स एक के बाद एक आफ्टरनून में क्लोजिंग कॉल्स में कई बार हमने जाने हैं, लेकिन यहाँ पर आपसे जानना आप चाहेंगे कि क्या ये रैली जो है वो सस्टेन करेगी? सत्रह आठ सौ के पार फरवरी के बाद हम वापस लौटे हैं और इनफैक्ट सत्रह पाँच सौ, छह सौ, सात सौ और आठ सौ का सफर एक एक सेशन में बाजार ने तय किया है, Nifty ने तय किया है। रैली एक्सटेंड करेगी या यहां से प्रॉफिट बुकिंग का फेज दिख सकता है?
तो first up Mansi, thank you for you know that warm welcome I should say. काफी समय बाद मैं एक्चुअली you know afternoon वाला शो कर रहा हूँ and it's so good to be here. To answer your question very simply, yes, जिस तरीके का मोमेंटम बिल्ड हो रहा है, I won't be surprise कि हम अठारह हजार पे आके रुके, फिर हम you know कोई कंसोलिडेशन या किसी भी तौर का साइडवेज मूवमेंट जो है वो देखें। देखिए सत्रह हजार आठ सौ का एक लेवल है जो टेक्निकली you know बहुत स्ट्रांग है। आई एम श्योर डिम्पी ने भी बात की होगी और इन काफी सारे पैनलिस्ट ने ऑलरेडी मेंशन किया होगा एंड it's apparent. ठीक है, वन हंड्रेड डीएमए जो है उसके आसपास सेवेंटी नाइन हंड्रेड के आसपास थोड़ा सा पॉज आना बिल्कुल बनता है। बट मेरा पॉइंट है कि जिस तरीके की रैली हम देख रहे हैं एंड मोर इंपॉर्टेंटली अगर आप देखिए जो स्टॉक्स हैं जिनमें you know अच्छा खासा जो लार्ज कैप्स हैं जिनमें अच्छा खासा मूवमेंट मोमेंटम आते हुए दिख रहा है, I don't think this is going to you know pause any time soon. अब देखिए इवेंट लोडेड वीक है, uh, बहुत से डेटा पॉइंट्स आने वाले हैं locally, you know domestically and globally. तो ऐसे में क्या करें? तो मेरी ट्रेडर्स को ये सलाह रहेगी कि देखिए यूजुअली हम कहेंगे कि आप you know profit book करके you know निकल जाइए, इवेंट को हो जाने दीजिए। बट जिस तरीके का हम put base you know every day hundred points ऊपर जाते हुए देख रहे हैं, seventeen four hundred, seventeen five hundred, then seventeen, in fact आज सेवनटीन एट हंड्रेड के पुट में भी अच्छा खासा बेस बनते हुए दिख रहा है। तो मेरी यहाँ पे सलाह रहेगी जो डेरिवेटिव्स जानते हो अपनी लॉन्ग पोजीशंस कैरी करें विद अ स्मॉल हेज। अगर मान लीजिए इवेंट में कुछ आता है तो जो डेरिवेटिव्स नहीं जानते हो पोजीशन जरा सी लाइट कर लें, लेकिन अभी भी बनाए रखें, because जिस तरीके का मोमेंटम हम देख रहे हैं और जिस तरीके के बेस हम बनते हुए देख रहे हैं लोअर लेवल्स पे पुट ऑप्शंस में, ये कहीं ना कहीं you know eighteen thousand के पार जाके ही शायद रैली you know pause लेगी या वेट करेगी। तो बिल्कुल इसे राइड करके चलिए। Bank Nifty again, you know I think Bank Nifty is going to perform much stronger and यहाँ पे forty two thousand, forty two thousand five hundred के लेवल्स भी आते हुए दिख सकते हैं। तो ऑल इन ऑल मोमेंटम है, राइड करिए और अगर डेरिवेटिव्स जानते हो तो पोजीशन हेज करके लॉन्ग पोजीशंस अब भी कैरी करें।
ओके, ठीक है, पोजीशंस को हेज भी करें, लॉन्ग पोजीशंस भी रखें। और ये बात हम भी पिछले दो तीन दिन से कह रहे हैं कि मार्केट के अंदर जब से एफ आईज आए हैं अट्ठारह हज़ार लगता है बहुत दूर नहीं है, और जब एफ आईज नहीं लगते तब ऐसा लग रहा था कि सोलह हज़ार, मैं ऐसा नहीं कि सारा क्रेडिट एफ आईज को दे रहा हूँ, बट हाँ एफ आईज जब आते हैं तो इस तरह से आते हैं। ये हमारा पुराना एक्सपीरियंस है मार्केट को देखने और समझने का। आगे बढ़ते हैं, आदित्य के पास भी समझते हैं। आदित्य, जल्दी से अपना इंडेक्स का व्यू और साथ में शेयर्स भी जोड़ना, आपके कोई भी शेयर्स हो जो आपने नोटिस किए हो जिसका टारगेट स्टॉप लॉस आप देना चाहते हो।
Right. Good afternoon Dimpy ji and good afternoon everyone. So uh, मेरे को लगता है कि इंडेक्स में व्यू uh, अभी थोड़ा सा बेरिश से बुलिश बन रहा है। अगर आप टेक्निकली देखें as per Dow theory almost हमने एक फ्रिक्शन जोन जो बाजार में है सत्रह सात सौ का उसको जंप कर दिया है। तो अभी यहाँ पे जितने सारे कॉल राइटर है वहां पे अनवाइंडिंग होगी, उसके हिसाब से एक अच्छी आपको uh, थोड़ी सी फैग एंड वाली जो तेजी कहते हैं वो देखने को मिल सकती है। और अगर आप ग्लोबल मार्केट की बात करें तो नैस्डैक, डाउ जोन्स सब कुछ एक बुलिश टेरिटरी में चल रहे हैं। तो अभी ओवरऑल टेक्निकल स्ट्रक्चर बुलिश है, बट, uh, थोड़ा अगर, uh, foreign market derivative point of view से बात करें तो जैसे हम इंडियन मार्केट में एफआई का 91% शॉर्ट एक्सपोजर देख रहे थे, वैसे यूएस मार्केट में भी अभी, uh, one of the highest short exposure चल रहा है 2011 से लेके अभी तक। तो, uh, ये जो बड़े-बड़े, uh, इंस्टीट्यूशंस की, uh, डेरिवेटिव पोजीशन है उसके हिसाब से बाजार में लंबी गिरावट और, uh, तेजी हो रही है। अ, तो अभी भी मैं ऐसा कहूँगा global market point of view से बाजार कोई भी साइड जा सकता है, बट टेक्निकली बात करूँ तो अभी 18,000 एक रेजिस्टेंस जोन है बाजार का, अगर वो जंप करता है तो और रैली फर्दर कंटिन्यू हो सकती है, और अगर वहां से रेजिस्ट कर, रेजिस्ट करके नीचे उतरता है तो बाजार, अ, वापस, अ, सत्रह पाँच सौ के साइड जा सकता है। टेक्निकली वो मेरा मानना है। और स्टॉक पिक्स में मैं कहूँगा कि, अ, जो आज लाइमलाइट में है सेक्टर, मैं उसी के साथ जाना चाहूंगा, वो है Nifty फार्मा सेक्टर। तो काफी अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है काफी स्टॉक्स में। अ, अ, I think the leader is, uh, Divi's Labs. बहुत टाइम बाद एक कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट देखने को मिला है, तो इसमें 3209 में बाय करेंगे, 3000 का स्टॉप लॉस रखेंगे, 3450 से 3700 का टारगेट। दूसरा पिक मेरा रहेगा हिकल पे, अ, जो 315 में बाय करेंगे, 295 का स्टॉप लॉस, 345 से 365 का टारगेट। तीसरा स्टॉक मैं लूंगा पिरामल फार्मा, जो 72.85 में खरीद सकते हैं, 68.85 में स्टॉप लॉस, 79 का टारगेट। और लास्ट पिक रहेगी मेरा रिलायंस। आज की तेजी में रिलायंस ने पार्टिसिपेट नहीं किया और प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है, अ, तो वहां पे थोड़ा मंदी का ट्रेड बनता है। 2350 में सेल कर सकते हैं, 2380 का स्टॉप लॉस और 2300 का टारगेट।
ओके, ठीक है, तो आपके दोनों शेयर्स इनफैक्ट हैं वो फार्मास्यूटिकल्स के हैं।